नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं Study Skill Success. हम इस वीडियो में जानेंगे ras भर्ती परीक्षा 2019 के बारे में। आपको पता है कि ras भर्ती परीक्षा, ras भर्ती परीक्षा जो प्री थी उसको लेकर हाइकोर्ट में कल सुनवाई थी, तो हाइकोर्ट के जो आदेश है वो जारी हो चुके हैं और RPSC ने दावा किया है हाइकोर्ट के आदेश को चुनौती देने का। जानेंगे कि ये पूरा मामला क्या है, हाइकोर्ट ने क्या आदेश जारी किए और RPSC का उसके बारे में क्या रिस्पॉन्स रहा, वो जानेंगे हम इस वीडियो में। तो आप भी ras भर्ती परीक्षा 2019 से जुड़े हैं और इससे संबंधित है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। फ्रेंड्स, ये थी न्यूज़पेपर की कटिंग। आप न्यूज़पेपर की कटिंग को छोड़िए, मैं आपको सारा मामला समझाता हूँ। ras प्री भर्ती परीक्षा जो कि 5 अगस्त 2018 को हुई थी, जिसमें चार लाख सत्तानवे हजार अड़तालीस विद्यार्थियों ने जो परीक्षा है, आवेदन जो है वो किया था और प्री परीक्षा का जो परिणाम है वो 23 अक्टूबर 2018 को आ गया था, जिसमें दो लाख सॉरी बाईस हजार आठ सौ पैंसठ विद्यार्थी जो ras की मेन परीक्षा होती है, मुख्य परीक्षा, उसके लिए चयन किया गया था। लेकिन बाद में इस भर्ती पर याचिका दायर की गई। याचिका दायर किस लिए की गई? क्योंकि स्टूडेंट्स का कहना था इसकी जो प्रश्न संख्या 11 है और प्रश्न संख्या 22 है, प्रश्न संख्या 11 और 22 पर आपत्तियां जो है वो उठाई गई है। प्रश्न संख्या 11 को लेकर ये आपत्ति थी कि ये क्वेश्चंस जिस पुस्तक से, जिस बुक से लिया गया है उसकी लेखिका ने खुद उस प्रश्न को गलत करार दिया है, ये स्टूडेंट्स का कहना है। और बाकी बच्चा प्रश्न नंबर 22, तो प्रश्न नंबर 22 का ये दावा था कि ये जो प्रश्न है इसके दो विकल्प जो हैं वो सही थे। इसमें चार विकल्प होते हैं जिनमें से दो विकल्प सही थे, होना क्या था, एक विकल्प सही होना था। तो हाइकोर्ट ने कल आदेश सुनाया, कल अपना आदेश जारी किया कि स्टूडेंट्स का कहना सही है, इसका जो परिणाम है वो रिवाइज, रिवाइज रिजल्ट है वो जल्द से जल्द जारी किया जाए। लेकिन RPSC का क्या कहना है? RPSC का कहना है कि वो इससे सहमत नहीं है। RPSC का कहना है कि ये दोनों जो क्वेश्चंस है वो बिल्कुल सही है और आई जो RPSC है वो क्या करेगा, डबल, डबल बेंच में अपील करेगा। हाइकोर्ट की जो डबल बेंच है उसमें अपील करेगा। 1017 पदों के लिए ये भर्ती थी। तो फ्रेंड्स, ये जो है पूरा मामला था, मैं आपको दोबारा इजी लैंग्वेज में समझाता हूँ।
कि इसकी सबसे पहले आर एस प्री की परीक्षा हुई तो वैकेंसी निकली 1017 पदों पर। उसके बाद 5 अगस्त 2018 को इसकी भर्-, इसकी परीक्षा हुई आर एस प्री की, जिसमें क्या चार लाख सतानवे हज़ार अड़तालीस विद्यार्थियों ने भाग लिया और 23 अक्टूबर 2018 को जो इसकी प्री परीक्षा थी उसका रिजल्ट जो है वो जारी किया गया, जिसमें क्या हुआ कि बाईस हज़ार आठ सौ पैंसठ विद्यार्थियों का जो सिलेक्शन आगे की जो आरएस की मेन परीक्षा हुई होती है उसके लिए किया गया। लेकिन इसके परिणाम को लेकर विभिन्न विद्यार्थियों ने मिलकर हाई कोर्ट में याचिका दायर की कि इसकी प्रश्न संख्या जो 11 है और प्रश्न संख्या 22 है उन पर हमें आशंका है, कृपया इनकी जांच की जाए। तो मामला सामने क्या आया कि प्रश्न संख्या 11 जिस बुक से लिया गया था उस बुक्स का उस बुक्स की जो राइटर थी, लेखिका थी, उन्होंने स्वयं बोला है कि ये क्वेश्चंस गलत है, गलत है। उसके बाद बचता है क्वेश्चन नंबर 22। तो क्वेश्चन नंबर 22 के दो विकल्प सही थे, तो इसको लेकर भी ये आशंका जो है वो दूर होती है, यानी कि ये दोनों क्वेश्चंस को गलत माना गया स्टूडेंट्स और हाई कोर्ट द्वारा। लेकिन RPSC का क्या कहना है? RPSC का कहना है कि ये दोनों क्वेश्चन सही है और हमने जो रिजल्ट है वो सही जारी किया है। तो इसको लेकर उन्होंने हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ हाइकोर्ट डबल बेंच होती है उसमें जाने का फैसला किया है। अब डबल बेंच का निर्णय जो निकल कर क्या आता है, क्या रिवाइज रिजल्ट जारी होगा या फिर RPSC इस केस को जीतेगी और यही रिजल्ट जो है वो कंटिन्यू होएगा, देखने लायक बात होगी। जैसे इसका डबल बेंच का फैसला आता है हम आपके सामने उसका एक और वीडियो और उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन लेकर फिर पेश होएंगे। आशा करता हूं आपको पूरा मुद्दा जो है वो समझ में आ गया होगा और आपकी इसके बारे में क्या राय है वो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बने रहे हमारे साथ हमारे चैनल Study Skill Success पे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें लेटेस्ट और बेहतर अपडेट पाने के लिए। तो thank you friends, thank you so much and have a nice day.